दीवाली की एक बहुत ही ख़ास रेसिपी भाकरवड़ी बना रही हूँ और उससे भी ज़्यादा ख़ास बात ये है कि ये नो मैदा है। मतलब इसे बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा भी मैदे का यूज़ नहीं किया है, फिर भी ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बन करके तैयार होगी। जो भी खाएगा ना बता ही नहीं पाएगा ये बिना मैदे की है। इस तरह से मतलब आप मैदे वाली चीज़ें भी नो मैदा बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी एंड टेस्टी बन करके तैयार होगी। तो सबसे पहले हम आटा लगा लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर मिक्सर का जार लिया है, उसमें मैं डाल रही हूँ डेढ़ कप गेहूँ का आटा। अब इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन बाई थर्ड कप सूजी। तो ये मोटी वाली सूजी है, अगर आपके पास बारीक सूजी हो ना तो आपको मिक्सर में चलाने की ज़रूरत नहीं है। मेरे पास मोटी वाली थी इसलिए मैं यहाँ पर सारी चीज़ें ऐड करके मिक्सर में एक बार चला लूँगी। अब मैं इसी में ऐड कर रही हूँ वन बाय फोर कप बेसन। इससे क्या होगा ना कि जो भाकरवड़ी हमारी बनेगी ना बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी, कलर भी बहुत ही अच्छा आएगा। तो अगर आप अलग से सिर्फ सूजी को पीसेंगे ना तो, तो पीसने में थोड़ी सी ज़्यादा टाइम लगेगी, बट मैंने यहाँ पर आटे के साथ मिक्स कर दिया, बहुत ही जल्दी से पिस गई यहाँ पर। अब निकाल लेंगे हम इसे एक बड़े से परात में। इस तरह से अगर आप बनाएंगे ना तो भाकरवड़ी इतनी अच्छी बनेगी ना तो आपको मैदे की बनाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए यहाँ पर जो इसका टेक्सचर है ना एकदम मैदे की तरह हो गया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून नमक, साथ ही इसमें ऐड कर देंगे दो टेबल स्पून मोयन के लिए तेल। इससे ज़्यादा इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं, इसी से जो हमारी भाकरवड़ी है ना बहुत ही ज़्यादा खस्ता और एकदम क्रिस्पी बन करके तैयार होगी। मोयन को हम क्या करेंगे ना कि अच्छे से आटे में मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मिक्स करना बहुत ही अच्छे से ज़रूरी है। तो अब इसमें क्या करेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और एकदम सख्त सा आटा गूँथ करके तैयार करेंगे। ध्यान रहे आटे को बिल्कुल भी नरम नहीं लगाना है, सख्त आटा गूँथिएगा जिससे कि बाकरवड़ी बहुत ही अच्छी बन करके तैयार होगी। देखिए यहाँ पर जो आटा है मैंने लगा लिया है और ये आटा लगाने में ना मुझे आधा कप से थोड़ा ज़्यादा पानी लगा था। ढक के रख देंगे अभी साइड में और बनाते हैं इसकी स्टफिंग जो कि बहुत ज़्यादा चटपटी और टेस्टी बन करके तैयार होगी। और ये स्टफिंग इतनी अच्छी होती है ना कि आप इसे किसी भी सब्जी में यूज़ कर सकते हैं, सब्जी एकदम स्पेशल वाली बन जाएगी या फिर किसी भरवा सब्जी में भी आप यूज़ कर सकते हैं इस स्टफिंग को। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि पैन में डाल देंगे दो चम्मच धनिया, साथ ही एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे और डेढ़ चम्मच मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ सौंफ। अब उसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे तिल। तो ये सफ़ेद वाली तिल है, आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगी, तो वो हम इसमें ऐड कर देंगे दो चम्मच। साथ ही अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट, जिसे कि नारियल का बुरादा भी बोलते हैं। साथ ही चार से पाँच काली मिर्च ऐड करी है। सारी चीज़ों को यहाँ पर लो फ्लेम पे भूनेंगे और भूनते भूनते मुझे दिखा ना कि इसमें मेथी है, जो धनिया रखी थी मैंने उसमें मेथी मिल गई थी तो मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही थी। मैंने ल, मुझे लगा कि एक दो है, फिर मैं चलाती गई तो मुझे लगा ज़्यादा है। अब मुझे लगा आज जा, अब तो स्टफिंग कड़वी हो जाएगी। फिर मैंने सारा मेथी यहाँ पर चून चून कर कर निकाला। इस तरह से कुछ हो जाता है ना, बहुत ही ज़्यादा चिढ़ होने लगती है और यहाँ पर मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ। तो यहाँ पर मैंने सारा मेथी निकाल लिया था, मतलब अच्छे से भून लेंगे मसाले को, ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्की सी खुशबू आने लगे बस उतना ही। ट्रांसफ़र कर देंगे मिक्सर के जार में। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच काला नमक, थोड़ा सा मैंने इसमें सादा नमक डाला है, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ी सी हींग और दो चम्मच चीनी ऐड करूँगी। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ भुजिया सेव, ये आलू भुजिया है, होममेड है, इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर की हुई है। तीन चम्मच से चार चम्मच इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहें तो मार्केट का भी ऐड कर सकते हैं। इससे क्या हो गया ना कि मतलब क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ जाती है और बहुत ही चटपटा सा टेस्ट आता है। देखिए हमारी जो स्टफिंग है यहाँ पर बन करके बिल्कुल तैयार है। इसे दरदरा ही पीसेंगे, एकदम फाइन नहीं करना है, थोड़ा सा दरदरा ही रहने देना है। जो आटा है वो भी थोड़ा सा फूल गया है, मतलब दस मिनट तक के लिए मैंने इसे रेस्ट पे रखा था। वापस से एक बार गूँथ लेंगे इसे और इसे तीन पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। बहुत ही अच्छी रेसिपी है, ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा आपको बनाने में और खाने में। अब इसे हम क्या करेंगे कि बेल लेंगे। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा सूखा आटा लगाया है ताकि अच्छे से बेल जाए और इसे बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है और लंबे मतलब थोड़ा सा लंबा करके ही इसे बेलना है। तो क्या होगा ना कि जो भाकरवड़ी है ना बहुत ज़्यादा मोटी मोटी नहीं बनेगी और क्वांटिटी ज़्यादा बनेगी इस तरह से। तो आप इस तरह से लंबा बेलिएगा, बहुत ही अच्छी रहेगी। देखिए मैंने इसे जो नॉर्मल जो फुलके होते हैं ना उससे हल्का सा मोटा रखा है। इस इतना ही मोटा आपको रखना है, इससे ज़्यादा मत रखिएगा, नहीं तो जानते हैं पकाने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। अब क्या कर रही हूँ मैं, थोड़ा थोड़ा साइड को काट दे रही हूँ ताकि थोड़ा सा इवन सा हो जाए और जब हम भाकरवड़ी को बनाएं ना तो सारे एक जैसे बनेंगे। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ इमली की चटनी। तो ये मैंने पहले ही बना करके रखी हुई थी और इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी कई बार आप लोगों के साथ शेयर की हुई। किसी भी चाट की वीडियो में आप लोग देखिएगा, वहाँ आपको मिल जाएगी। बहुत ही सिंपल, सिर्फ इमली के पल्प और गुड़ की है और थोड़े बहुत मसाले डाले हैं मैंने। इसे क्या करेंगे कि हम अच्छे से फैला लेंगे। इसे फैलाने से ना जो भाकरवड़ी है ना उसमें बहुत ही अच्छा खट्टा मीठा वाला टेस्ट आता है और जो हम यहाँ पर मसाले लगाएंगे ना वो भी इसमें अच्छे से चिपक जाते हैं। तो अब जो हमने मसाला बनाया था वो हम इसमें अच्छे से स्प्रेड करेंगे। तो क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं, बट चारों साइड अच्छे से इवनली स्प्रेड करिएगा तो बहुत ही अच्छी भाकरवड़ी बन करके तैयार होगी। तो यहाँ पर चाहे तो आप हाथों से इसे मतलब फैला लें या फिर चम्मच ले लें। जो साइड वाला था ना वो थोड़ा थोड़ा नीचे स्टक हो गया था, तो मैं क्या कर रही हूँ ना कि इसे थोड़ा सा मतलब चम्मच से हटा ले रही हूँ। अब क्या करेंगे, इसे टाइटली रोल करेंगे। धीरे धीरे आप क्या करें, किनारों को उठाते जाएं और इसे ना टाइटली रोल करें। बिल्कुल मतलब ऐसा नहीं हो कि आप बस ऐसे उठा के रोल कर दें। अच्छे से आराम आराम से धीरे धीरे इसे टाइटली रोल करते जाइएगा। जो भाकरवड़ी है ना बहुत ही अच्छी यहाँ पर बन जाएगी। देखिए, और इस तरह से साइड में जगह छोड़ना है ताकि लास्ट में हम क्या करें ना कि उसमें पानी लगाएं और ये आखिरी वाला छोर भी ना अच्छे से इसमें चिपक जाए। जब हम इसे तलेंगे ना तो ये बिल्कुल भी नहीं खुलेंगे और आपको बिल्कुल भी कोई टेंशन नहीं होगी कि खुल जाएंगे, बिखर जाएंगे, मसाले निकल जाएंगे, कुछ भी नहीं होगा। अब हम इसे क्या करेंगे कि काट लेंगे। तो मैं यहाँ पर हाफ इंची की मोटाई पे काट रही हूँ, इससे ज़्यादा मोटा नहीं काटना है, नहीं तो तलने में तो एक तो टाइम भी लगेगा और कच्चे भी रह सकते हैं। तो देखिए सारे एक साइज़ के आप इसी तरह से इसे काट लें। देखिए यहाँ पर ना इतने से आटे से बहुत सारी भाकरवड़ी बन करके तैयार हो जाती है। उसके बाद आप क्या करें ना कि इसे एक बड़े से प्लेट में ले लें या फिर किसी बटर पेपर में और इसे फैला लें अच्छे से और इसे ना पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए ऐसे ही सेट होने के लिए छोड़ दें ताकि जो हमने चटनी लगाई है ना वो थोड़ी सी सूख जाए और जब हम इसे तलें ना तो मसाले ना इसके बाहर ना निकले कढ़ाई में। उसके बाद तेल को अच्छे से गर्म कर लें और फिर बाद में ना फ्लेम को लो कर दें और इसके बाद इसे सिकने दें। स्टार्टिंग में तेल गर्म होना चाहिए, लेकिन जब आप इसे फ्राई करें ना तो एकदम मतलब तेल को लो कर दें और लो टेम्परेचर पे ही इसे अच्छे से तलें। इससे क्या होंगे ना कि भाकरवड़ी अंदर तक एकदम क्रिस्पी बनेंगे और बाहर से भी इनका कलर बहुत ही अच्छा आएगा। एक बार भाकरवड़ी आपको तलने में पाँच से सात मिनट का समय लग जाएगा। मैंने स्टार्टिंग में थोड़ा कम डाला था, बाद में मैंने क्वांटिटी बढ़ा दी थी। देखिए यहाँ पर कितनी अच्छी भाकरवड़ी बनी है और एक भी नहीं खुलेगी, ना बिखरेगी, ना टूटेगी। आप इसी तरह से बनाइएगा, बहुत ही परफेक्ट बनेगी। और जब आप मैदे के बिना इस तरह की भाकरवड़ी घर पे बना सकते हैं आटे से, तो क्यों ना आप इस दिवाली से आटे से ही बना करके देखें। मैंने कई सारी आटे की और भी रेसिपी शेयर की हुई है स्नैक्स की, तो आप लोग उसे भी जा कर के देखिएगा। और कैसी लगी आज की वीडियो मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। देखिए कितनी ज़्यादा क्रिस्पी लग रही है, मैं मतलब आपको बता नहीं सकती कि कितनी ज़्यादा चटपटी, खट्टी, मीठी, तीखी बन करके तैयार हुई थी। एक बार आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। मैं मिलती हूँ इसी तरह के आसान रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।